दौलतरामी कॉलेज पे हम नोंने रीसाइक्लिंग यूनिट स्टार्ट किया है और कुछ वेस्ट मैनेजमेंट के सॉलूशन्स हम अपनाए है यह हमारे तरफ से एक कुछ बेस्ट मैनेजमेंट प्रक्रिया है और हमने यहां से हम यह भी एक मैसेज देना चाहरे हैं कि आपका जो डोमेस्टिक वेस्ट में जो घरों में हम रोज कुछ ना कुछ वेस्ट हमारे किचन से या घर से निकलता रहता है वो हम लैंड फिल में जनरली फेंग देते हैं किन्तु अगर हम उसको लैंड फिल में ना भीजे और इतने बड़े-बड़े धेर जो पूरे के बनते जा अगर हम इन चीजों पर ध्यान दे तो हम इनको उन प्रोड़क्स में चेंज कर सकते हैं जो कि हमारे लिए यूस्फुल है और अगर हम केवल 30 मिनट अपने दिन चलिया से निकाल सकें तो हम टेरिस फार्मिंग और वैलकरी फार्मिंग बड़े अराम से कर सकते हैं और जो कुछ प्रोड़क्स बना सकते हैं जो कि हमारे लिए यूस्फुल होंगे ग्रीनरी को बढ़ाएंगे और ऑक्सिजन लेयर को भी बढ़ाएंगे यह एक एर प्रोड़ुशन को कम करने के लिए हमारे घरों से उठता हुआ एक कदम होगा जो इस एर प्रोड़ुशन क को दीरे धीरे कम करेगा अब जो इस college में हमने recycling स्टार्ट की है वह पत्तों से स्टार्ट की है जो पत्ते हमारे medicinal plants या हर्बल प्लांच या बड़े-बड़े पेडों से जो पत्ते गिर जाते हैं वह सूप के हम पहले उनको लांट फिल पे भेज देते थे पर अब हम उसका composting कर रहे हैं उसकी manure बना रहे हैं और ये manure जो है वो इतनी rich है और इतनी useful है कि आप उसको 24-7 आप अपने पौदम में use कर सकते हैं वैसे जो आपकी गोबर की खाद है उसकी तो मानता बहुत है पर आप देखेंगे कि इस गोबर की खाद को आप केवल कुछ ही समय में डाल सकते हैं जब मौसम ठंडा होता है या बदलता है उसी टाइम आप डालते हैं अगर आप बहुत गर्मी में या सर्दी में उसको डालें तो ये जो पत्तों की खाद हैं अगर आप अपने पॉट्स में डालते हैं तो ये मल्चिंग का काम करता है और ये वाटर इब्सॉप करता है प्लस इसका जो नूट्रियंट जो है वो धीरे धीरे रिलीज होता है तो पौधे को बहुत ही फाइदा रहता है तो ये समर में आपके पौधे सूखने से इसे बच जाएंगे अगर आप समर रेकेशन में करी जाते हैं तो और कुछ जैसे हमारे पीजी में रहने वाले बच्चे हैं वो भी अपने घर दस बंदा दिन चले जाते हैं तो पीजी उनको ये फिकर रहती है कि हमारे पौधे मर ना जाएं तो अगर आप इनको ये ऐसी खाद उसमें डालेंगे तो उसका जो लाइफ है वो बनी रहेगी तो हमने ये जो एक्सपेरिमेंट है किया है उसको आप विजुलाइज करें अगर आप यहां पर आएं और द बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार साथियों आप सभी का एक बर पुर्णा वेलकम करता हूं मैं प्रभीन मिश्रा और ये मैसेज आपको हमारी सम्मानित आदर्निया स्रिमती सरीता नंदा मैम से आप सुन रहे हैं और सरीता नंदा मैम दिरी इनवर्सिटी दौलात राम प्रियावरन के लिए हम जो कुछ भी प्रियास कर रहे हैं और यहां आके जो इनसे हमें ग्यान मिला और इस ग्यान को हम चाहेंगे कि आप तक भी पहुंचे तो हम एक ही चीज बोलना चाहेंगे जो आज मैटम से हमने ग्यान हासिल किया है वो यही है कि जो सब्द हैं उससे ज्यादा काम बोलता है तो यह काम दिखे यह काम बोले और जब आपके घर में फूल खिलेगा तो व देली से